शिमला जिला के जरोल में आगजनी से राख हुआ पहाड़ी शैली में बना शानदार मकान। लकड़ी की आग पकड़ने व हवाओं के तेज बहाव के चलते स्थानीय ग्रामीण व दमकल विभाग पूरी तरह जलने से नहीं बचा सके मकान। आग सुबह नौ बजे के करीब लगने से खुद को बचाने में कामयाब रहे परिवार के सदस्य। SDM कुमारसैन ने पीड़ित परिवार को दिया प्रशासन व सरकार की तरफ़ से मदद का पूरा भरोसा। आगजनी के लिहाज से काफ़ी संवेदनशील बताए जाते हैं। पहाड़ी अथवा बर्फ़ से प्रभावित इलाकों में बनाए जाने वाले देवदार की लकड़ी वाले मकान। प्रदेश में गत सप्ताह तक बारिश का दौर जारी रहने के बावजूद शुरू हो चुकी है आगजनी की घटनाएँ। शिमला जिला के उपमंडल कुमारसैन के अंतर्गत आने वाली जरोल पंचायत में आज सुबह करीब नौ बजे पार्थ मेहता पुत्र कुलदीप मेहता का मकान आगजनी से पूरी तरह जलकर राख हो गया। पहाड़ी शैली में बने इस तीन मंजिला मकान के टॉप फ्लोर में आग लगने के बाद आस पड़ोस के लोग अथवा गाँव वाले हालाँकि कुछ ही देर में मदद के लिए पहुँच गए थे, मगर इस आलीशान भवन में लकड़ी के इस्तेमाल व तेज हवाओं के चलते आग पर काबू नहीं पाया जा सका। स्थानीय लोगों द्वारा फ़ोन किए जाने के बाद हालाँकि Fire Brigade की टीम भी घटनास्थल पर पहुँची, मगर करीब तीन घंटे में आग पर काबू पाए जाने तक घर में मौजूद लाखों का सामान व भवन की लकड़ी वाले सभी हिस्से जल चुके थे। घटनास्थल पर पहुँचे स्थानीय नायब तहसीलदार व SDM कुमारसैन के के शर्मा ने पीड़ित परिवार को प्रदेश सरकार अथवा प्रशासन की तरफ़ से नियमानुसार इमीडिएट रिलीफ तथा आर्थिक मदद का भी भरोसा दिया। गौरतलब है कि हिमाचल के बर्फ़ से प्रभावित अथवा पहाड़ी इलाकों में ठंड से बचने के लिए सदियों से पारंपरिक शैली में बने मकानों में देवदार की लकड़ी का इस्तेमाल होता है और ऐसे भवन आगजनी की दृष्टि से काफ़ी संवेदनशील समझे जाते हैं। स्थानीय लोगों के अनुसार आग इतनी तेज़ी से फैली कि घर पर रखा ज़रूरी व कीमती सामान, गहने व अन्य आवश्यक वस्तुओं को भी लोग नहीं निकाल सके। गौरतलब है कि प्रदेश में गत सप्ताह तक बारिश का दौर जारी रहने के बावजूद आगजनी की घटनाएँ शुरू हो चुकी है और प्रशासन व दमकल विभाग ने लोगों से आगजनी को लेकर सतर्कता बरतने की अपील की। धू धू कर जले पहाड़ी शैली के इस खूबसूरत मकान के जलने के वीडियो सोशल मीडिया पर धड़ाधड़ वायरल हो रहे हैं और स्थानीय लोगों के अनुसार आग संभवतः शॉर्ट सर्किट से लगी हो।
चुकी है और देखते ही देखते मकान आग की चपेट में आ गया। आग की सूचना मिलते ही पूरे ग्रामीण।